हेलो, मैं Preeti इजी टू कुक से आज मैं आपको पाँच मिनट में हरी मटर से बहुत ही चटपटा और टेस्टी नाश्ता बनाना बताऊंगी, जिसे हम gughni भी कहते हैं। इसे हम यूपी स्टाइल में बनाएंगे। इसके लिए मैंने आधा किलो मटर के दाने लिए हैं, जिसको हम अच्छे से छील कर और धोकर तैयार करके रख लेंगे। पानी इसमें से हम हटा देंगे एक्स्ट्रा। इसको हम प्रेशर कुकर में बनाएंगे। प्रेशर कुकर में बहुत थोड़ा सा हमने घी लिया, उसमें हींग डालेंगे। आप देखिएगा कितनी जल्दी बन जाती है ये और बहुत ही टेस्टी लगती है ये मटर इस तरीके से बनाई हुई। इसको आप चाहे तो नाश्ते में बनाइए, चाहे लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं। साथ ही इसमें हमने जीरा डाला, धनिया सूखा। हरी मटर हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी होती है और विंटर स्पेशल डिश है ये, क्योंकि विंटर्स में मटर बहुत आती है। तो हम इस तरह की मटर आप झटपट तैयार कर सकते हैं। शाम को चाय के साथ भी बना सकते हैं। अब इसको हमने स्लो गैस पर भूना। लाल मिर्च डाली। इसमें हम हल्दी का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि हल्दी डालने से जो इसका जो ओरिजिनल कलर है वो चेंज हो जाएगा, क्योंकि मटर जो है वो एकदम हमारी हरी रहनी चाहिए। अब इस अब इसमें हमने मटर के दाने डाले। मटर से और भी बहुत सारी चीज़ें बनती हैं। मटर की खस्ता कचौड़ी बनती हैं, टिक्की बनती हैं, साथ ही आलू मटर की स्पेशल चाट बनती है। ये सब रेसिपीज़ आप मेरे आने वाले वीडियोस में देखेंगे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके। इसी तरीके से और भी मैंने नाश्ते की बहुत सारी चीज़ें डाली हुई हैं जिन्हें आप देख सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं सारी रेसिपीज़ बताती हूँ। साथ ही इसमें नमक डालेंगे टेस्ट के अनुसार। इस तरीके से बनाने से एक तो इसकी जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वो भी कम नहीं होती, क्योंकि बहुत ज़्यादा हमको इसको कुक नहीं करना है। दूसरे टेस्ट भी जो है उसका ओरिजिनल टेस्ट बना रहता है। बहुत थोड़ा सा इसमें हम पानी डालेंगे ताकि जो वो पकने के बाद एकदम सूखे नहीं। अब इसको अच्छे से चला देंगे और कुकर को हम कवर कर देंगे। कवर करके हमको इसको तेज़ गैस पर एक सीटी लेनी है। एक सीटी लेने के बाद हम इसको खोल देंगे। देखिए एक सीटी लग चुकी है हमारी, मटर हमारी एकदम गल गई है। मुश्किल से दो मिनट में आपकी सीटी आ जाएगी। उसके बाद हम इसे खुली गैस पर थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। साथ में इसमें हमने डाल दिया है खटाई यानी अमचूर पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला। देखिए मटर हमारे कितने एकदम से लग रहा है कि गल गई है। और इसको गरम गरम ही सर्व करिए, बहुत टेस्टी मटर बनती हैं।
इस तरीके से अब इसको खुली गैस पर थोड़ी देर के लिए रखेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है वो ख़त्म हो जाए। इसको बाहर निकाल लिया। ऊपर से इस पर हम कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे। इसमें आप चाहें तो अंदर अदरक भी डाल सकते हैं पकाते समय। देखिए इस तरीके से हमारी हरी मटर की gughni तैयार है, टेस्टी नाश्ता तैयार है। आप इसे टोस्ट के साथ सर्व कीजिए, चीज़ सैंडविच के साथ जो मैंने तवे पर बनाना बताया था उसके साथ सर्व कर सकते हैं। और पहले से अगर आपको ज़्यादा नाश्ते तैयार करने तो इसे बनाकर रख सकते हैं। अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।